हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल anoop study में। आज हम लोग शुरू कर रहे हैं प्रश्न नंबर दो से। आपको जो है कि इसके पहले वाले वीडियो में बताया गया था, प्रश्न नंबर एक भी बताया गया था उसमें, और कुछ एग्जाम्पल आपको बताया गया था, और लघुगणक किसे कहते हैं वो भी बताया गया था, लघुगणक का मान कैसे फाइंड किया जाता है वो भी सब बताया गया था। यदि आप नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं, या हमारे प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे सभी वीडियो प्रत्येक जो है कि दिन की जो है कि वीडियो लगातार आपको उस तरह उसमें जो है कि मिलती रहेंगी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को यदि लघुगणक का नियम कैसे चलता है, कैसे जो है कि सोल्यूशन किया जाता है लघुगणक का, जो एग्जाम्पल आपको बताया गया था, इन सभी जो है कि फार्मूले पे एग्जाम्पल बताया गया था, यदि आप उसे नहीं देख पाए हैं तो पहले आप उसको समझ लीजिए, ताकि जो है कि आपका जो भी प्रश्न नंबर दो आपका चलेगा आपको बिल्कुल उसमें क्लियर हो जाए। क्योंकि जब तक आप उसे उदाहरण, जब तक जो है आ, आपको जो उदाहरण बताया गया था यदि आप नहीं समझ पाते हैं तो तब तक ये आपका जो है कि सवाल आपको क्लियर नहीं होगा। ये सवाल क्या इसके आगे भी चलेंगे तो आपको जल्दी समझ में आने वाला नहीं है जब तक उसको आप समझेंगे नहीं। तो पहले जाइए वहाँ से प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे वीडियो आपको मिल जाएगा, वहाँ से पहले उसको देखिए, इसके बाद जो है प्रश्न नंबर दो से स्टार्ट कीजिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं प्रश्न नंबर दो, क्योंकि पहले दिन में बताया गया था प्रश्न नंबर एक भी बताया गया था उसमें, और कुछ एग्जाम्पल हम लोग लेकर चले थे कि कैसे जो है कि आपका मान सोल्यूशन किया जाता है। जैसे मान लीजिए लॉग एम इंटू एन हो तो इसका फार्मूला कैसे करते हैं, लॉग एम बटा एन, यानी कि सब कुछ बताया गया था उसमें, ठीक है। चलिए अब आते हैं प्रश्न नंबर दो से। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा और तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो देखते हैं जरूर लेकिन लाइक नहीं करते हैं आप लोग। चलिए यहाँ से समझिएगा, करें यक्स बराबर है लॉग ए बेस बी, ठीक है, और वाई बराबर है लॉग बी बेस सी और जेड बराबर है लॉग सी बेस ए, ठीक है। अब थोड़ा समझिएगा आप लोग, यहाँ से कह रहे हैं कि एक्स वाई जेड का मान पुट कीजिए। पहले हम लोग मान पुट कर लेते हैं, लॉग एक्स का मान पुट किया जा रहा है ए और बेस बी गुणे लॉग वाई का, देखिए वाई का मान पुट करेंगे तो यह हो जाएगा लॉग बी बेस सी गुणे जेड का मान पुट कीजिएगा लॉग सी बेस क्या ए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब जरा इस प्रोसेस को समझिए, इस प्रोसेस को समझिए आप लोग, ठीक है। लॉग यम बेस ए हो तो इसको यदि आप लोग तोड़ते हैं तो लिख सकते हैं लॉग एम। अब बेस आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, ई भी लिख सकते हैं बेस, ठीक है, बेस आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं जब इसको तोड़ेंगे इस फॉर्म पे, ठीक है, क्योंकि इस तरह से हम लोग इसको तोड़ेंगे, ये जो आपका मान है ना, इस मान को हम लोग इस फार्मूले पे, यानी कि इस फार्मूले पे हम लोग इस फार्मूले पे तोड़ेंगे, ठीक है। बेस आप लोग कुछ भी रख सकते हैं। चलिए यहाँ से आपका हो जाएगा लाग, ध्यान दीजिएगा आप लोग, लाग यम है तो यम लिखा है और बाटा में लाग बेस ए है ना, तो लाग क्या ए, ठीक है। एक बार लाग वाला लेंगे, एक बार बेस को लेंगे साथ में, तो लाग हो जाएगा क्या ए। अब बेस ई लगा देंगे, प्रत्येक में बेस ई लगाएंगे, अब बाटा में लाग क्या हो जाएगा बी बेस क्या ई, ठीक है, सभी का बेस समान होना चाहिए। गुणे इसमें आएंगे तो आपका हो जाएगा क्या, लॉग बी हो जाएगा, अब बेस ई, अब बाटा में लॉग क्या हो जाएगा सी, अब बेस क्या ई, ठीक है। और नहीं तो सभी का बेस हटा दीजिए, कोई कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद हो जाएगा लॉग सी बेस ई, आप बाटा में हो जाएगा लॉग क्या ए, लॉग ए और बेस क्या ई। क्लियर हुआ? चलिए एक बार और रिपीट। ये जो आपका जो भी मान यहाँ से, यहाँ से तो पुट किया गया, ये तो आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ से देखिएगा लॉग ए बेस बी है और यहाँ पर लॉग बी बेस सी है और यहाँ पर लॉग सी बेस क्या है ए। तो हम लोग इस फॉर्म पे जब चलेंगे तो लॉग एम, लॉग पहले एम लिखेंगे और बाटा में लॉग बेस आएगा, लॉग क्या ए, ठीक है, जो बेस है वह लॉग में चला जाएगा और दोनों का बेस समान कर देंगे ई, सभी का बेस क्या लगा सकते हैं ई लगा सकते हैं, ठीक है, सभी का बेस क्या ए, सभी का बेस से आप लोग सेम सेम रखेंगे या बेस यहाँ से हटा भी सकते हैं। अब आगे चलते हैं तो देखिए log b base e, log b base e cut जाएगा, log a base e, log a base e cut जाएगा, log c base e, log c base e, अब बच गया आपका क्या वन। कितना फाइंड हुआ फ्रेंड्स वन। क्लियर है? वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिए। देखिए एक्स और वाई और जेड का मान पूछ रहा था तो एक्स वाई जेड का मान कितना आया वन। देखिए जब तक ये आपको फार्मूला याद नहीं होगा तब तक आपको जो है कि कोई भी प्रश्न आपको समझ में आने वाला नहीं है, और यदि एग्जाम्पल समझे हैं तो आपको ये भी क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम लोग सोल्यूशन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। क्लियर हुआ? तो इसमें क्या कर दे, करें कि एफ एक्स बराबर दिया है log sine x base c और फाइव एक्स बराबर दिया है log cos x base e, तो ई का power two f x plus e का पावर टू फाइव एक्स का मान फाइंड कीजिए। बस कुछ नहीं करना है आपको, बस मान पुट कर देना है। तो चलिए हम लोग मान पुट कर लेते हैं। ई टू एफ एक्स का मान क्या है आपका है लॉग साइन एक्स, या ये ध्यान में रखेंगे इसको, लॉग साइन एक्स और प्लस आपका हो जाएगा ई और टू है तो टू रख देंगे, फाइव एक्स, फाइव एक्स का मान कितना है लॉग कॉस एक्स, लॉग कितना है कॉस एक्स और बेस क्या ई, ठीक है इतना। अब यहां से देखिए यहां पर कुछ नहीं करना है बस। अब देखिए पहले हम एग्जाम्पल में हर एक चीज बताए थे। देखिए यहां से यदि एन लॉग एम हो, यदि पहले लाग का गुणांक आता है तो लाग का यहाँ से गुणांक हटाएंगे तो इसके सर पे चला जाएगा, देख रहे हैं इसके सर पे आ जाएगा, यानी कि लाग के नियम से। तो यहाँ पर हो जाएगा क्या लाग, यहाँ पर लाग का गुणांक है तो इसके सर पे चला जाएगा क्या साइन स्क्वायर कितना एक्स बेस क्या ई, ठीक है। अब यहाँ से प्लस हो जाएगा ई का पावर लाग, ये दो भी कास पे चला जाएगा तो कास स्क्वायर क्या एक्स बेस क्या ई।
और फ्रेंड्स आप लोग याद रखेंगे ई का पावर जो लॉग ई है ना, ये भी ई का पावर लॉग ई है, तो सिर्फ आपका फार्मूले के अनुसार हो जाएगा, ये सिर्फ आपका हो जाता है साइन स्क्वायर एक्स प्लस क्या कास स्क्वायर एक्स, क्योंकि दोनों ई है और घात भी दोनों का सेम है, लॉग बेस ई में है ना, तो यह इसके अनुसार हो जाएगा सूत्र के अनुसार। तो यह देखिए sine square x plus cos square x कितने के बराबर, वन के बराबर। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। क्लियर हुआ? वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए प्रश्न नंबर चार देखते हैं। प्रश्न नंबर चार का प्रोसेस आप लोग याद रखेंगे। जिस तरह से प्रश्न नंबर जो है कि आपको अभी दो बताया गया है ना, प्रश्न नंबर दो, वही प्रोसेस सेम चलेगा प्रश्न नंबर तीन। ठीक है, चलिए तो हम लोग इसको भी सॉल्व करके देख लेते हैं। तो प्रश्न नंबर चार क्या है वो समझिए। देखिए कह क्या रहा है, कह रहा है कि log log a base b और into log b base e base c है, ई नहीं है, बेस सी और डॉट हो जाएगा लॉग सी है और बेस क्या है ए। ठीक है, चलिए सेम फॉर्म वही चलेगा, इस पे हम लोग तोड़ेंगे, इस पे तोड़ेंगे इस फॉर्म पे, तो कुछ नहीं करना है, बस साधारण भाषा में ये हो जाएगा लॉग क्या ए और बाटा में लॉग क्या हो जाएगा बी। बेस सेम आप लोग लगा सकते हैं, बेस ई कर दीजिए दोनों का, ठीक है, बेस ई दोनों का गुणे ये आपका हो जाएगा क्या लॉग बी और बाटा में क्या लॉग सी, बेस लगा लीजिए ई ई लगा लीजिए बेस। ठीक है, इसके बाद हम लोग करेंगे क्या, देखिए आगे भी बढ़ते हैं, उसी तरह से ये आपका हो जाएगा लॉग क्या सी बेस ई और बाटा में क्या लॉग ए बेस क्या ई। क्लियर है। चलिए लॉग ए से लॉग ए कट गया, लॉग बी से लॉग बी कट गया, लॉग सी से लॉग क्या सी, इजकल टू जो है कितना मिला वन मिला, फाइंड हुआ ना। चलिए आसान है ना, यदि आप लोग एग्जाम्पल पहले का समझ चुके हैं तो बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम लोग प्रोसेस लेकर चल रहे हैं। तो ये आपका जो है कि ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, सी, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। देखिए आपसे पूछा था पॉलिटेक्निक में 2010 में पूछा था, तीसरा क्वेश्चन 2010 में पूछा था, दूसरा क्वेश्चन 2011 और पहला भी क्वेश्चन 2011। ठीक है, चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच जो कि आपसे पूछा था 2013 में। ठीक है, चलिए 2013 में पूछा था। तो देखिए प्रश्न नंबर पाँच बिल्कुल आसान है। प्रश्न नंबर पाँच जो है इससे भी जो है कि एकदम इजी है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा। लाइक आप लोग करते नहीं हैं और अनलाइक भी कर दीजिए, समझ में यदि नहीं आता है तो अनलाइक भी कर सकते हैं ना, तो आप लोग वो भी नहीं करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि लॉग नाइन बेस ए is equal to आपका दो है। दूसरा है क्या, log eight base b is equal to क्या है, थ्री। ठीक है, तो कह रहा है आपसे, आपसे क्या पूछा है वो देखिए, कह रहा है कि भाई हमें फाइंड करके दिखाइए लॉग बी बेस क्या ए। कह रहा है कि इसी का हम लोग को मान फाइंड करके दिखाइए। तो सबसे पहले देखिए लॉग बी बेस ए का मान निकालने के पहले बी का मान चाहिए और किसका मान चाहिए, ए का। तो कुछ नहीं करना है, बस इससे हम लोग फाइंड कर लेंगे। पहले नियम याद है ना लॉग का। अब देखिए यहाँ से हम लोग लॉग हटाते हैं, एग्जाम्पल में पहले भी आपको पढ़ा, पढ़ा चुके हैं हम, क्योंकि जब तक एग्जाम्पल आपको समझ में आता नहीं है तब तक ये आपको क्लियर नहीं होने वाला है। चलिए यहाँ से देखिएगा, यदि हम लोग लाग हटाते हैं तो इनका आपस में चेंजिंग हो जाता है। ध्यान दीजिए किसका होता है, बेस यहीं पर रहता है, लाग हटाते हैं तो इसका आपस में चेंजिंग होता है और ए के स्तर पे ये आपस में चेंजिंग होकर के आता है। लाग हटाएंगे तो यह हो जाएगा ए का पावर दो हो जाएगा, आई इक्वल टू कितना, नाइन। ठीक है, इतना। अब याद रखेंगे आप लोग, ए का पावर दो इजकल टू तीन को हम लोग लिख सकते हैं, तीन का पावर कितना, दो, तीन का पावर कितना, दो। और फ्रेंड्स आपको याद होगा घातांक का नियम याद होगा कि घातांक का नियम क्या चलता है, और नहीं याद है तो मैं बता देता हूं कि यदि a का power m is equal to a का पावर n हो, याद रखेंगे यदि आपका आधार सेम हो, घात अलग अलग हो, तो m बराबर n होता है, ये एक प्रोसेस। दूसरा प्रोसेस होता है यदि a का पावर आपका m हो और इजकल टू यह b का पावर यदि n हो, b का पावर जैसे m हो, याद रखेंगे आप लोग। घातांक का नियम क्या कहता है, कहता है कि यदि a का पावर m हो इजकल टू a का पावर n हो, यदि दोनों का आधार सेम हो, घात अलग अलग हो, तो m बराबर क्या होता है, n। ठीक है, दूसरा कहता है क्या कि a का पावर यदि m हो इजकल टू b का पावर यदि m हो, अब घातांक यदि बराबर होता है तो सिर्फ आपका हो जाता है a बराबर क्या, b। घातांक का नियम है, क्योंकि जब घातांक और करणी आपका चैप्टर चल रहा था तो उसमें हर एक चीज हम बताए थे, इस टाइप के सभी क्वेश्चन बताया गया था कि किस तरह से आप लोग सोल्यूशन करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा आ जाते हैं, घातांक यहाँ पर बराबर है तो अब तो a बराबर क्या हो जाएगा, थ्री। घातांक के नियम से ना a का मान निकल चुका। अब आओ भाई दूसरे में आ जाओ, अब ये भी आपका हटेगा तो सिर्फ इसका चेंजिंग हो जाएगा, तो यह हो जाएगा b का पावर थ्री बराबर कितना, आठ। समझ में आया ना। अब देखिएगा जरा, b का पावर थ्री बराबर आठ है ना, तो आठ को क्या लिख सकते हैं, दो का पावर कितना, थ्री लिख सकते हैं कि नहीं। फिर इसमें भी घातांक घातांक बराबर है, बेस अलग अलग है, तो b बराबर क्या हो जाएगा, दो मिला ना, a का मान तीन मिला, b का मान दो मिला। अब आ जाओ यहाँ पे, आइए यहाँ पे जरा, तो हम लोग रखेंगे तो लाग हो जाएगा क्या, बी का मान कितना है दो, और बेस कितना है तीन। तो ये रहा आपका आंसर बन गया हम लोगों का कि लाग दो और बेस कितना तीन, यही रहा आपका क्या आंसर फाइंड हुआ ना। तो चलिए जरा हम लोग आंसर मिला लेते हैं, लाग दो बेस कितना तीन, तो ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट है, ए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिए। तो चलिए हम लोग चलते हैं प्रश्न नंबर छः पे। प्रश्न नंबर छः जो है कैसे सॉल्यूशन होगा, चलिए देख लेते हैं प्रश्न नंबर छः। तो शुरू करते हैं प्रश्न नंबर छः जो, जो कि आपसे पूछा गया था 2010 में, ठीक है। चलिए कह रहा है कि टू लाग एम बेस आठ बराबर पी और कह रहा है कि लाग दो एम बेस दो बराबर क्यू और P minus Q minus P बराबर चार, तो एम का मान फाइंड कीजिए। तो आपसे आपसे पूछ रहा है कि ये बताइए कि एम का मान कितना होगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू कर लेते हैं। चलिए यहाँ पर हम लोग प्रोसेस स्टार्ट करेंगे तो देखिए कैसे हम लोग लेकर चलेंगे। पहले हम लोग शुरू करते हैं इस से, ठीक है, इस मान से हम लोग शुरू कर रहे हैं। अब एक बार एकदम जो है कि ध्यान से समझिएगा तभी आपको क्लियर होगा। देखिए लॉग का ये गुणांक है ना, लॉग का क्या है गुणांक, तो गुणांक हटाएंगे तो इसका क्या लग जाएगा बट्टा। तो ये हम लोग का हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग कर लेंगे कि लॉग यम बेस आठ बराबर हो जाएगा पी बटा में कितना होगा दो, ठीक है। अब जरा समझिए आगे, यहां से हम लोग लॉग हटाएंगे तो इनका चेंजिंग होता है, इनका क्या हो जाता है चेंजिंग होता है, यानी कि बदलाव हो जाता है। क्या होता है बदलाव हो जाता है। तो हम लोग इसका बदलाव करेंगे तो देखिए लाग हटेगा तो यह हो जाएगा आठ। अब ये p बटा में दो आठ के स्तर पे चला जाएगा, p बटा में दो होगा कि नहीं होगा, I is equal to M का चेंजिंग हो जाएगा, is equal to कितना यम, ठीक है। क्या हम लोग आठ को लिख सकते हैं, दो का पावर कितना लिख सकते हैं तीन पी, दो का पावर तीन लिख सकते हैं ना, आघात में है तो तीन पी से गुणा हो जाएगा, बाटा में कितना दो, बराबर कितना हुआ एम। समीकरण नंबर कितना मान सकते हैं एक, ठीक है। इतना क्लियर हुआ ना। अब थोड़ा हम लोग इसमें आ जाते हैं। फिर इसमें देखिए यदि हम लोग लाग हटाएंगे, लाग हटाएंगे तो इसका चेंज होगा कि नहीं, तो टू का पावर देखिए दो तो यहीं पर आएगा, इनका आपस में चेंजिंग हो जाएगा तो क्यू यहाँ पर आ जाएगा, तो क्यू यहाँ पर आ गया, अब बराबर हो जाएगा टू एम, अब यहाँ पर चला जाएगा टू एम। अब यम का गुणांक दो है, अब गुणांक हटेगा तो यहाँ पर क्या लग जाएगा बटा, तो टू का पावर हो जाएगा क्यू, अब बटा में कितना दो, बराबर कितना होगा एम। समीकरण नंबर क्या मान सकते हैं, ठीक है, हम लोग समीकरण नंबर दो माने ना। अब जरा हम लोग इसमें आ जाते हैं, यहां पर देखिएगा ये आपका क्यू है ना, क्यू को यहीं पर रहने दीजिए, पी को जरा इधर भेज दीजिए, बराबर हो जाएगा चार, और इधर माइनस में इधर आएगा तो क्या प्लस कितना पी। समीकरण नंबर कितना ले लीजिए इसको तीन, ठीक है ना।
इतना तो आपको क्लियर हुआ ना। अब जरा आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए समीकरण एक से यम का मान इसमें क्या कर दीजिए, पुट कर दीजिए। तो हम लोग पुट करेंगे तो देखिए समीकरण एक से यम बराबर रखेंगे दो का घात क्यू बटा में कितना, दो, ठीक है ना। अब चलिए रखिएगा यहाँ पे दो का घात हो जाएगा थ्री पी, कोष्टक लगा लीजिए बटा में क्या दो, इजिकल टू हो जाएगा यम की जगह पर क्या रखेंगे, देखिए दो का पावर हो जाएगा क्यू बटा में कितना दो। हर एक मान कर दीजिए क्या कर दीजिए, गुणा कर दीजिए तो दो से इसमें होगा तो दो का पावर हो जाएगा, देखिए दो एकम दो, दो का पावर यह पहले घात में ले लीजिए, दो से इसमें गुणा करेंगे इसका घात भी जाती है तो ये हो जाएगा इंटू टू का पावर हो जाएगा थ्री पी आ प्लस कितना दो, बराबर हो जाएगा दो एकम दो का पावर क्या क्यू, ठीक है। अब जरा देखिए दो दो, अब ये नियम चलता है यक्स गुणे यदि यक्स होता है तो यक्स का पावर कितना हो जाता है दो, घात जुड़ता है जब समान अक्षरों का गुणा होता है। तो उसी तरह से जब इसका गुणा करेंगे तो घात जुटेगा, तो इसका वन है तो यह हो जाएगा दो का पावर हो जाएगा वन प्लस थ्री पी बटा में कितना दो, अब बराबर आपका कितना हो जाएगा दो का पावर कितना क्यू। अब आप लोग जरा याद रखेंगे, इसको थोड़ा सही से ऐसे लिख लीजिए, दो का पावर इतना, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए दोनों का आधार सेम है ना, दोनों का आधार सेम है तो घातों का तुलना कर दिया जाए, तो घातों का तुलना करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए मिल जाएगा वन प्लस थ्री पी बटा में टू I equal to हो जाएगा कितना क्यू। अब दो से गुणा कर दे, दो एकम दो, आप प्लस कितना थ्री पी बटा में दो इजिकल टू कितना क्यू। अब जरा हम लोग क्यू का मान पुट कर दें यहाँ पे, क्यू का मान कितना है टू प्लस थ्री पी आप बटा में दो इजिकल टू क्यू का मान कितना है चार प्लस कितना पी, ठीक है ना। अब जरा दो से मल्टी तिर्यक यहाँ से गुणा कर देंगे तो यह हो जाएगा कितना two plus three P is equal to हो जाएगा दो चौके आठ आ प्लस दो एकम दो पी। अब इसको इधर पी वालों को एक तरफ थ्री पी इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस टू पी बराबर हो जाएगा आठ, इधर प्लस इधर जाएगा तो माइनस टू। अब ये घटेगा ना, तीन में से दो घटेगा तो एक होगा, यानी कि सिर्फ पी बराबर हो जाएगा आठ में से दो घटा दीजिए कितना छः। अब फ्रेंड्स जरा याद रखिए आप लोग कि पी बराबर कितना आ गया छः आया ना। देखिए प्रोसेस थोड़ा बढ़ा है, यानी कि समझना है तो प्रोसेस आपका बढ़ेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर पी बराबर सिक्स आ गया। अब यही p का मान जो है यदि हम लोग इसमें रख दें, देखिए p का मान यदि हम लोग इसमें रख देते हैं तो आसानी से हो जाएगा सोल्यूशन। चलिए अब p बराबर कितना है छह है ना। अब p का मान p बराबर छह समीकरण एक में रखेंगे तो क्या मिले, देखिए लिखेंगे कि समीकरण एक में p बराबर छह रखने पर, ठीक है, अब जरा रखते हैं, अब यहाँ पर रखिए, नहीं तो यहीं पर रख दीजिए, ठीक है, यहाँ पर रख दीजिए, नहीं तो यहीं पर रख दीजिए, और नहीं यहाँ पे रखेंगे तो आसानी रहेगी। देखिए यहाँ पर तीन का पावर पी है ना, अब यहाँ घट कटाएंगे तो अब फिर जो है कि बड़ा प्रोसेस हो जाएगा, तो यहीं पर रख सकते हैं, तो यहाँ पर रख दीजिए, तो ये आपका हो जाएगा समीकरण का। अब तो चलिए यहीं पर हम लोग रख देते हैं, तो यह हो जाएगा आठ का पावर पी बटा में दो है बराबर कितना यम, ठीक है ना। और नहीं है तो आप लोग कहेंगे कि यहाँ पर नहीं रखिए, इसी पर रखिए, तो यह चलिए आइए टू का पावर हो जाएगा तीन है तो तीन गुणे पी की जगह पर कितना पुट करना है छः, तो छः बटा में कितना दो बराबर कितना एम, तो दो तिहाई कितना छः हुआ। अब यह हो जाएगा दो का पावर तीन तो लिखे नौ इजिकल टू कितना एम, तो यहाँ से दो का नौ बार गुणा करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा पाँच सौ बारह इजिकल टू कितना एम। गुणा करके देख लीजिए, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, एक दो कितना हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और क्या नौ। चलिए दो दूनी के चार दूनी के आठ, दूनी के सोलह दूना के बत्तीस, यहाँ पर कितना हुआ बत्तीस हुआ ना, दो दूनी के चार दूनी के आठ, तो बत्तीस में आठ से मल्टीप्लाई तो आठ दूनी के सोलह को छः हासिल एक हुआ, आठ तरीके चौबीस से क्या, आठ तरीके चौबीस, चौबीस से पच्चीस, नहीं दो दूनी के चार दूनी के आठ दूनी के सोलह दूना के बत्तीस, और दो दूनी के चार दूनी के आठ दूनी के सोलह होगा ना, दो दूनी के चार दूनी के आठ दूनी के सोलह, सोलह से गुणा करना है तो सोलह दूना के बत्तीस को दो हासिल तीन हुआ, और सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस तीन कितना होगा उनचास पचास इक्यावन, यानी कि पाँच सौ कितना बारह, पाँच सौ बारह हुआ, आया ना। तो इस तरह से हम लोगों का सोल्यूशन रहा। और नहीं है तो इससे आसानी यह है कि आप लोग सिर्फ यहीं पर पी का मान पुट कर दीजिए, कटा देंगे तो तीन हो जाएगा, आठ का तीन हो जाएगा, आठ आठ चौंसठ, और चौंसठ में जो है कि आठ से गुणा कर देंगे तो आपका टोटल मान आ जाएगा पाँच सौ बारह। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है आपका बी, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। ये रहा आपका आंसर, ठीक है। थोड़ा ये प्रोसेस बड़ा हो गया। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर सात। तो प्रश्न नंबर सात आपका है क्या, देखिए कह रहा है कि यदि लाख दो, लाख दो का मान दिया हुआ है, ठीक है। चलिए सातवां क्वेश्चन है, कह रहे कि लाख दो बराबर दिया है, लाख दो बराबर दिया है zero point three zero one zero क्या थ्री, ठीक है। तो कह रहे कि लाख दो सौ का मान फाइंड कीजिए, कितने का करना है, लाख दो सौ का मान, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तो निकाल लेते हैं हम लोग लाख दो सौ का मान कैसे फाइंड होगा। देखिए लाख, क्या दो सौ को हम लोग लिख सकते हैं दो गुणे सौ, दो से यदि सौ में गुणा कर किया जाएगा तो सौ दूनी के दो सौ होगा, या दो से यदि सौ में गुणा करें दो सौ हो जाएगा, ठीक है। अब जरा हम लोग आते हैं log m plus log n पर यदि तोड़ते हैं, इसको m मान लेंगे, इसको क्या n, तो log m और गुणे log n पे यदि देखिए इस पे log m गुणे log n पर तोड़ते हैं तो फार्मूला क्या बनता है, log m, तो m का मान दो प्लस फार्मूले में है और log क्या सौ, ठीक है। अब क्या सौ को क्या लिख सकते हैं आप, देखिए यहां पर हम लोग मान रखे log दो का मान रख दीजिए zero point three zero one zero three plus log, ठीक है, सौ को लिख सकते हैं दस का घात कितना दो हो जाएगा सौ। इसके बाद हम लोग का हो जाएगा zero point three zero one zero two और प्लस, सॉरी थ्री है ना, प्लस, देखिए घात के नियम से ये log m का पावर n यदि घात हो तो पहले घात आ जाता है, तो घात दो पहले आ जाएगा और log कितना दस, और हम लोग को पता है कि log दस का मान कितना होता है एक, log दस, दस का मान कितना एक, तो यह हो जाएगा तीन जीरो एक जीरो तीन, आप प्लस हो जाएगा दो और गुणे दस का मान कितना एक, तो दो एकम दो, तो सिर्फ कितना हो गया दो हुआ। आ इस समय यदि हम लोग दो को जोड़ते हैं तो दो दशमलव तीन जीरो एक जीरो कितना तीन, तो ये रहा आपका क्या आंसर। क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, जरा ऑप्शन भी देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, ऑप्शन नंबर क्या डी। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए अब देखते हैं प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ में कह क्या रहा है वो देखिए। तो प्रश्न नंबर आठ तो बिल्कुल आपका आसान है। चलिए तो देखिए कोई भी यदि सवाल होता है तो उसको यदि ध्यान से समझते हैं तो ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आएगा, ठीक है। चलिए दूसरा क्या है सवाल वो देखिए, प्रश्न नंबर आठ है, कह रहा है कि लाग दो का पावर है x प्लस टू, ठीक है, इजकल टू में दिया है लाग सोलह, लाग कितना है सोलह, तो कह रहा है कि भाई x का मान फाइंड करके बता दो हमें कितना है, ठीक है। कुछ नहीं करना है, लॉग से लॉग हट जाएगा तो ये हो जाएगा टू का पावर x प्लस क्या टू इज इक्वल टू सोलह को क्या लिख सकते हैं, सोलह को क्या लिख सकते हैं, दो का पावर दो दूनी के चार दूनी के आठ दूनी क्या सोलह, दो का पावर कितना फोर, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पर दोनों का बेस बराबर हो गया, दोनों का बेस क्या हो गया बराबर, तो घातांकों का तुलना, तो यह हो जाएगा x प्लस टू बराबर कितना फोर, तो x बराबर हो जाएगा फोर माइनस टू, x बराबर कितना फ्रेंड्स टू, ये रहा आपका क्या आंसर। क्लियर हुआ। चलिए ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, ऑप्शन नंबर क्या बी, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर नौ। तो प्रश्न नंबर नौ सेम प्रोसेस वही है। चलिए आते हैं प्रश्न नंबर नौ में।
ये क्लियर हुआ ना? चलिए प्रश्न नंबर नौ क्या कह रहा है वो जरा समझिए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। शेयर तो जरूर कीजिए, भले ही लाइक वीडियो को मत कीजिए, लेकिन शेयर अपने दोस्तों में जरूर कर दीजिए। जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हो आपके, शेयर जरूर करते रहिए। चलिए प्रश्न नंबर नौ आते हैं। कह रहा है कि थ्री लॉग एक्स बेस आठ बराबर कितना है फ्रेंड्स, दो। तो कह रहे हैं कि भाई एक्स का मान फाइंड करके बता दो कितना होगा। ठीक है, आप लोग खुद लगा सकते हैं क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है। तो चलिए आते हैं हम लोग सॉल्यूशन में जरा आ जाते हैं। तो इसका हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। देखिए लॉग है ना, तो पहले तो हम लोग लॉग लेंगे, लॉग एक्स बेस आठ बराबर, ये गुणांक के गुणांक को हटाएंगे तो दो बटा में क्या, तीन। आप लोग एक बात और याद रखेंगे, यदि आप नहीं हैं तो इस यम के पावर पे भी आप लोग तोड़ सकते हैं। तो यहाँ से तीन हटाएंगे तो एक्स के सर पे तीन चला जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ से इतना हुआ, लॉग हटाएंगे तो इनका आपस में चेंजिंग हो जाएगा, लॉग हटाएंगे तो आपस में क्या होगा, चेंजिंग। लॉग हटाएंगे तो ये जो टोटल मान है एक्स के स्थान पर और एक्स टोटल मान इसके स्थान पर, यानी कि ये जाएगा इसके स्थान पर और ये आएगा इसके स्थान पर, तो आठ वहीं पर बेचारा रह जाएगा, ठीक है, उसको हिलना डुलना नहीं है, वहीं पर रह जाएगा। सिर्फ इनका चेंज, ये नहीं कि खाली तीन को ले जाइएगा, पूरा ये भिन्न जाएगी, ठीक है। ये हो जाएगा दो बटा में कितना, तीन, अब बराबर कितना, एक्स। क्या आठ को हम लोग लिख सकते हैं दो का पावर कितना, तीन, और गुणे पहले से मौजूद है दो बटा में तीन बराबर यक्स हुआ, तीन से तीन क्या हुआ, कट गया, दो का पावर क्या बच गया, दो is equal to x बचा कि नहीं, और दो का स्क्वायर कर दीजिए तो यक्स बराबर दो दूनी के चार, यानी कि एक्स का मान कितना फाइंड हुआ, चार। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ए ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट है, कितना हुआ, चार, ठीक है। चलिए आते हैं प्रश्न नंबर जो है कि दस। प्रश्न नंबर दस में क्या क्या रहा है वो देखिए। तो प्रश्न नंबर दस है क्या कह रहा है कि लाग एक्स प्लस वाई बराबर log x plus y base पाँच बराबर एक तथा लाग चार बेस तीन प्लस लाग एक्स बेस तीन प्लस लाग वाई बेस तीन बराबर जो है कि दो हो तो एक्स और वाई का मान फाइंड कीजिए। तो बस कुछ नहीं करना है, एक्स वाई का मान फाइंड करना है। तो देखिए इसको पहले हम लोग तो चेंजिंग करेंगे भाई, तो यहाँ पर देखिए लाग हटाएंगे तो इनका चेंजिंग होगा कि नहीं, देखिए वही प्रोसेस सेम। तो चेंजिंग जब करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए पाँच तो वहीं पर रह जाएगा, अब एक आ जाएगा इसके स्थान पर तो पाँच के घात एक मिलेगा, आप बराबर यहाँ पर दोनों तरफ बराबर नहीं करते हैं, यहाँ पर या कर लीजिए, ठीक है, यह हो जाएगा यक्स प्लस कितना वाई, ठीक है ना। अब यहाँ से पाँच के घात एक है तो इसका मान एक रह जाएगा, पाँच हो जाएगा, तो इसको लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई बराबर कितना पाँच। समीकरण नंबर कितना ले लीजिए एक, ठीक है। यहाँ पर ऐसा मत कीजिएगा कि इसको पहले लिख रहे हैं, इसको बाद में तो चिन्ह चेंजिंग कर दीजिएगा, ऐसा नहीं होता है। जब दोनों मान इधर से उधर हो रहे हैं तो कोई भी चिन्ह में परिवर्तन नहीं होता। यदि मान लीजिए सपोर्ट that हम इसको सिर्फ इधर लाते हैं तब मान में आपका परिवर्तन हो जाए, चिन्ह आपका परिवर्तन हो जाए। समीकरण नंबर एक बना। अब आते हैं जरा इस पे, ठीक है, तो हम लोग यहाँ से ले लेते हैं इसको। देखिए लॉग चार, लॉग एक्स, लॉग वाई सभी प्लस में है, तो आपका फार्मूला लागू किया जाएगा log m into log n. सभी प्लस में है, देखिए चार एक्स वाई सभी प्लस में है तो सभी को इंटू में ले लेंगे, तो इंटू में लेंगे तो यहाँ पर हम लोग आते हैं उसी को देखिए यहाँ पर हम लोग हल कर रहे हैं, तो यह हो जाएगा लॉग कोष्टक में हो जाएगा चार एक्स क्या वाई। देखिए सभी जो है प्लस में है ना लॉग के साथ, तो हो गया चार एक्स क्या वाई, यानी चार एक्स इंटू वाई इंटू क्या ए इंटू एक्स इंटू वाई, ये लॉग एम इंटू एन पर टूट जाएगा। अब बेस कितना है तीन, अब बराबर कितना है दो, ठीक है। और फिर लाग हटाएंगे तो इनका चेंजिंग होगा कि नहीं, तो चेंजिंग होगा तो क्या होगा वो देखिए तीन का पावर कितना दो, अब बराबर यह हो जाएगा चार एक्स क्या वाई, तो यही हो जाएगा तीन तिली के नौ बराबर कितना चार एक्स वाई होगा। तो एक्स वाई का मान निकालेंगे तो देखिए एक्स वाई का मान निकालेंगे तो नौ बाटा में कितना होगा चार, और एक्स और क्या वाई, समीकरण नंबर कितना बना दो बना, और नहीं है तो इसको जरा बदल लीजिए, इसको पहले रख दीजिए, तो एक्स वाई बराबर हो जाएगा नौ बटा में कितना चार, समीकरण नंबर दो, ठीक है ना। अब जरा समझिएगा, एक्स वाई का मान नौ बटा में चार हुआ और एक्स प्लस वाई का मान पाँच हुआ। अब यहाँ पर करना क्या है कि हम लोग जो है कि इस से समीकरण एक से वाई का मान यदि हम लोग निकाल लें तो वाई बराबर क्या मिलेगा वो जरा समझिए, पाँच इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस क्या एक्स, यानी कि समीकरण दो में जो है y को हटाना है, हटा करके रखना है पाँच माइनस कितना एक्स। यह आपकी कौन सी विधि है, प्रतिस्थापन विधि। कौन सी विधि है, प्रतिस्थापन विधि। तो यह हो जाएगा x कोष्टक में y की जगह पर क्या पुट करना है, पाँच माइनस एक्स बराबर है नौ बटा में चार। तो जरा गुणा कर दीजिए तो यह हो जाएगा पाँच यक्स और माइनस हो जाएगा यक्स स्क्वायर और माइनस नौ बटा में कितना चार। तो त्रिय गुणा कर सकते हैं, तो पहले यक्स स्क्वायर वालों को रखिए तो माइनस चार यक्स स्क्वायर होगा, आप अब इसको रखिए तो प्लस पाँच चौको बीस यक्स आप बराबर कितना नौ, तो नौ को इधर ला दीजिए माइनस गुणा कर दीजिए, तो देखिए चार यक्स स्क्वायर माइनस है तो प्लस हो जाएगा, चेंज चेंजिंग हो जाएगा, माइनस गुणा हो रहा है तो। आप बीस यक्स समझिएगा, यहाँ पे प्लस है तो इधर आएगा तो माइनस होगा, अब माइनसवा से गुणा होगा तो ये क्या कर देगा प्लस कितना नौ बराबर कितना हो जाएगा जीरो। समझे हैं। यहाँ पर समझिए फिर ये माइन प्लस में इधर आएगा तो माइनस होगा, लेकिन हम लोग माइनस से फिर गुणा भी कर रहे हैं तो माइनस माइनस क्या कर देगा प्लस, क्योंकि ये तो चेंजिंग हो चुका है। अब जरा वही शॉर्ट की टिप, शॉर्ट ट्रिक वाला विधि ले आइए गुणनखंड का, नौ चार नवा छत्तीस। अब देखिए यहाँ पर माइनस यहाँ पर प्लस, तो दोनों का माइनस होगा, ठीक है ना, क्योंकि माइनस से माइनस में गुणा करते प्लस हो जाएगा। तो दो अंक ऐसे बताइए जिनका गुणा करने पर छत्तीस हो जाए या जोड़ देने पर बीस। तो अठारह दूनी के कितना, छत्तीस, अठारह दूनी के छत्तीस होगा, अठारह दो कितना हो जाएगा, बीस। तो गुणनखंड क्या बन गया, यक्स माइनस अठारह बना एक, और दूसरा में यक्स के साथ जाएगा माइनस कितना बन गया, दो, बराबर कितना हो गया, जीरो। समझे है ना। लेकिन एक बात इसमें और याद रखना पड़ता है कि यदि आपका एक्स स्क्वायर का गुणांक रहता है तो उसके गुणांक से जो है कि सभी में क्या करते हैं, भाग, जो भी मान रहेगा सभी में क्या कर देंगे, भाग। तो कटाइए, दो दूनी के चार और दो नवा अठारह, तो दो एकम दो, दो दूनी के चार, तो बच क्या गया देखिए यक्स बराबर, एक बार इस पूरे राशि को जीरो के बराबर लेंगे तो नौ बटा में दो हुआ, माइनस में है और उधर भागेगा तो कितना हो जाएगा, प्लस में, यानी कि नौ बटा में कितना, दो, ठीक है ना। यहाँ पर समझने की बात है। अब देखिए यह हो जाएगा x बराबर, यह माइनस एक बटा में दो है बराबर जीरो है ना, तो यह माइनस में उधर जाएगा तो प्लस एक बटा में कितना, दो। नहीं समझ में आया, समझिए, x minus one by two बराबर एक बार जीरो के लेंगे ना तो यक्स बराबर हो जाएगा माइनस में इधर और जीरो की तरफ चलेगा तो एक बटा में दो प्लस में जाएगा, वही प्रोसेस यहाँ पर हुआ है, ठीक है। अब देखिए यक्स के दो मान मिल गए, तो इसका मतलब कि जब यक्स का दो मान मिल गया तो y का भी कितना मान मिलेगा, दो। तो इसमें x का मान पुट कीजिए यहीं पे, तो y का मान आसानी से निकाल लेंगे। तो देखिए y बराबर पाँच है तो पाँच रखिए और माइनस पहले x का मान नौ बटा में दो रखिए। अब देखिए y बराबर हो जाएगा पाँच दूनी के दस और दस में से नौ घटेगा एक बटा में कितना, दो, आया कि नहीं आया। अब देखिए फिर x बराबर एक बटा में दो रखिए इसमें, अब यह हो जाएगा y बराबर हो जाएगा पाँच माइनस यक्स, तो y बराबर हो जाएगा पाँच और माइनस यक्स का मान एक बटा में कितना, दो ना। अब देखिए तो y बराबर हो जाएगा दो पाँच दस और दस में से एक घटेगा नौ बटा में कितना, दो। तो क्या क्या मिला है समझिए, नौ बटा में दो यानी कि नौ बटा में दो, एक बटा में दो, एक बटा में दो, नौ बटा में क्या, दो। तो देखते हैं ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट है। ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट है, नौ बटा में दो, एक बटा में दो, एक बटा में दो, नौ बटा में दो, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या बी आपका करेक्ट है। देखिए ये दोनों मान सेम है, ये भी दोनों मान सेम, ठीक है। यानी कि x का मान जब नौ बटा में दो रखा गया तो y का मान एक बटा में दो मिला, और जब एक बटा में दो रखा गया तो नौ बटा में कितना मिला, दो। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। क्लियर हुआ। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह।